Hi everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज का ब्लॉग बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। क्यों? क्योंकि आज मैं आपको तोरई की सब्ज़ी इस तरीके से बनाना बताऊंगी जिसे आपने पहले कभी नहीं खाया होगा और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, यकीन मानिएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमने तोरई को अच्छे से छील करके वॉश कर लिया और उसकी पतली पतली स्लाइसेस कट कर ली है। आप किसी भी शेप में इसे कट कर सकते हैं। फिर उसके बाद हमने चार से पाँच मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और इसे भी पतली पतली स्लाइसेस में कट कर लिया है। आप चाहें तो प्याज को स्किप भी कर सकते हैं अगर आप नहीं खाते हैं तो। वैसे तो नवरात्रि चल रही है तो बहुत से घरों में लहसुन और प्याज का इस्तेमाल नहीं होता है, तो आप बिना लहसुन प्याज के भी इसे बना सकते हैं। और देखिए, मैंने इसे कट कर लिया है। अब हम तैयारी करेंगे अपने मसाले की। मसालों में हमने लिया है एक मिक्सर ग्राइंडर का जार, साथ में उसमें मैंने ऐड किया है एक चम्मच मस्टर्ड सीड। ये छिलके वाली है, आप बिना छिलके का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे हम एक चम्मच लहसुन और तीन से चार हरी मिर्च, और आप चाहें तो इसमें अदरक भी ऐड कर सकते हैं और थोड़ा सा पानी डाल के इसका बारीक सा पेस्ट बना लेंगे और इसे साइड में रख देंगे। अब हम एक कढ़ाई गर्म करेंगे, उसमें डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। फ्रेंड्स, अगर आप इसे व्रत में बना रहे हैं तो आप लहसुन प्याज को स्किप करके आप इसे बना सकते हैं तब और इसे खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगी लगती है। और अगर आप नहीं खाते हैं तोरई वगैरह तो कोई बात नहीं है, आप ऐसे नॉर्मली बना के खा सकते हैं। और जब तेल गर्म हो जाए तब उस पर डालेंगे हम पंच फोरन, और जब वो चटक जाए तब इसमें डालेंगे प्याज। और प्याज को कलर चेंज होने तक आराम से धीमी आंच पे इसे हम अच्छे से भून लेंगे। जब प्याज हमारा अच्छे से भुन जाए तब इसमें हम डालेंगे हमारा सरसों का पेस्ट जो हमने इसे पीस के रखा था। ये देखिए, हमने इसमें डाल दिया है। अब थोड़ा सा पानी लेंगे और मिक्सी के जार को धुल के उस पानी को भी हम ऐड कर देंगे और थोड़ा सा इसे हम पका लेंगे जब तक इसका कच्चापन निकल ना जाए। फिर इसमें हम डालेंगे हल्दी, सब्जी मसाला और स्वाद के अनुसार नमक, और फिर इसे अच्छे से हम भून लेंगे। जब आ, मसाले हमारे तेल छोड़ने लगे तब इसमें हम डाल देंगे तोरई। फ्रेंड्स, ये कैमरा ऑन होना रह गया था, उसके लिए सॉरी। तो हम हमने इसमें कुछ और एक्स्ट्रा ऐड नहीं किया है, बस हमने इसमें तोरई ऐड करके और इसे अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे हम ढक करके पका लेंगे। तब तक पका लेंगे जब तक इसका जो पानी है वो अच्छे से सूख ना जाए। जितना हमें थिक चाहिए या जितना हमें पतला चाहिए उस हिसाब से हम इसे कुक कर लेंगे। और ये देखिए कितने अच्छे से हो गया है। आप चाहे तो इस स्टेज पे ही इसे बंद कर सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा सा और इसे कुक किया है। और ये देखिए बहुत अच्छे से हो गया है। और बस गैस के फ्लेम को हम बंद कर देंगे और आप इसे रोटी पराठा किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, तो आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। और ऐसी ही अच्छी और मज़ेदार वीडियो और यूनिक वीडियो मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।